नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel competition community में। मेरा नाम है नितिन और आज फिर से मैं लेकर के आया हूँ Reasoning Brahmastra सीरीज का अगला पार्ट, जहां पे हमारी चर्चा का विषय होने वाला है अरेंजमेंट यानी कि व्यवस्थीकरण का सेकंड पार्ट। इससे पहले जो गुरुवार को हमने वीडियो डाला था वहां पे अरेंजमेंट की ही चर्चा हुई थी, परंतु वह पार्ट वन था। वहां पे मैंने क्लियरली आपको बताया था कि क्योंकि ये एक बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक है और काफी बड़ा टॉपिक है, काफी सारे क्वेश्चन इससे आते हैं, तो पहले वाले पार्ट में आपको 2022 से रिलेटेड क्वेश्चन मिले थे जो पेपर में आए हैं। ये वाले पार्ट में आपको 2021 के क्वेश्चंस अमूमन देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो सेकंड पार्ट को देखने के बाद अगर आप पहला पार्ट मिस कर चुके हैं तो उसे भी जरूर जाके प्लेलिस्ट में एक बार चेक करें, क्योंकि पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आइए विदाउट वेस्टिंग फर्दर टाइम हम चालू करते हैं क्वेश्चंस को पढ़ना यहाँ पे, ठीक है। परंतु एक आप सभी से रिक्वेस्ट रहेगी, जैसे ही अब आप ये क्वेश्चन देख रहे हैं पहले पॉज करके दो तीन मिनट अपने आप को समय दें और बनाने की कोशिश करें और क्रॉस चेक करें क्या आपसे भी वही बन रहा है जैसा बनना चाहिए। नहीं बनता है तो एक बार सीखें, समझें, और अगर बन जाता है तो एक बार जरूर क्रॉस चेक करें अपने आंसर। आइए जानकारी को ध्यानपूर्वक पढ़ें और नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर दें। आठ बक्से एक के ऊपर एक रखे गए हैं। बॉक्स ए के ऊपर पांच से अधिक बक्से हैं। पांच से अधिक बक्से होने का मतलब यह हुआ कि छह बक्से भी हो सकते हैं, सात भी हो सकते हैं, इस तरीके से कुछ बात बनेगी, ठीक है। पांच ही बॉक्स नहीं होंगे, पांच से अधिक होने चाहिए, तो छह सात इस तरीके की बात रहेगी। बॉक्स के जो है बॉक्स एफ के ठीक ऊपर और बॉक्स एम के ठीक नीचे है। देखिए ऐसी ही जानकारी हमें ढूंढनी है जो थोड़ी सटीक और ठोस जानकारी जिसको हम कह सके, जहां से एटलीस्ट हम बनाना चालू कर सकते हैं। देखिए बात किसकी की गई है, के की, और क्या बताया गया है, यह जो के है वो एफ के ठीक ऊपर है, यानी कि ये देखिए एफ ऐसा होगा और एफ के ठीक ऊपर के है, और ये जो के है एम के ठीक नीचे है, यानी कि एम के ठीक नीचे ऐसा बनेगा, ठीक, बहुत बढ़िया। बॉक्स एफ और बॉक्स डब्ल्यू के बीच दो बक्से हैं। देखिए अब अगर एफ यहाँ पे है तो डब्ल्यू इसके ऊपर भी हो सकता है दो बक्से छोड़ के, यानी कि यहाँ पे भी हो सकता है, ठीक है। या एक कंडीशन ये हो सकती है कि एक बार के लिए वो नीचे आ जाए, नीचे आ जाए यानी कि एफ के नीचे डब्ल्यू आ जाए, यानी कि एक दो, दो बक्से छोड़ के डब्ल्यू नीचे आ जाए। तो एक कंडीशन ऊपर बन जाए डब्ल्यू, एक कंडीशन नीचे बन जाए डब्ल्यू, ये दो कंडीशन यहाँ पे बन सकती है, ठीक। बॉक्स एच जो है बॉक्स डब्ल्यू के नीचे और बॉक्स क्यू के ऊपर है। देखिए एक बॉक्स एच है जो डब्ल्यू के तो नीचे आना चाहिए, पर वो डब्ल्यू के नीचे रहेगा, क्यू के ऊपर रहेगा, क्यू के ऊपर रहेगा। तो अगर आप देखेंगे सेकंड कंडीशन को, एक दो तीन चार पाँच छह, छह तो हो गए, अब डब्ल्यू नीचे किसको आना है, एच को आना है, तो एच ऐसा कुछ आएगा, परंतु एच को क्यू के ऊपर भी रहना है तो ऐसा कुछ होगा। अब आप देखिए छह यहां तक थे, सात ये, आठ ये, तो कुल मिला के पूरे आठ बॉक्स तो यहाँ पे अरेंज हो गए।
दिक्कत क्या आएगी दोस्तों, अगर हम अगले कथन को पढ़ेंगे, अगले स्टेटमेंट को पढ़ेंगे, यहाँ दिक्कत आएगी कि बॉक्स बी जो है वो क्यू के भी नीचे है। तो क्यू खुद अगर आठ बॉक्स में आठवां हो गया तो उसके नीचे जगह ही नहीं है, तो बेचारा बी कहाँ जाएगा, बी कहाँ जाएगा, उसको तो वैसे भी क्यू के नीचे रहना है। तो ये जो सेकंड कंडीशन हमने बनाई ये क्या हो गई, गलत हो गई, इसे हम खारिज कर देंगे। यानी कि जो पहली कंडीशन थी कि एफ के ऊपर ही दो स्थान बाद डब्ल्यू रहा होगा, ये बात हम सभी को अब समझनी है। ठीक, तो अब जो जानकारी है इसमें हम बैठाएंगे, यानी कि फर्स्ट वाली कंडीशन में बैठाएंगे। ठीक है, देखिए कम से कम चार बक्से एफ के नीचे हैं। देखिए दोस्तों, अगर मान लीजिए कि आपका दिमाग ये कहे कि यार डब्ल्यू के ऊपर और भी कुछ हो सकता है क्या, अगर कुछ और मान लीजिए एक चीज और है तो डब्ल्यू खुद सेकंड हो जाएगा, ये थर्ड हो जाएगा, ये चार हो जाएगा, ये पांच हो जाएगा। अगर एफ पांच हो जाए तो एक छठवां, एक सातवां, एक आठवां ही आएगा। तो एफ के नीचे तो फिर तीन ही स्थान रहेंगे। आप एफ के नीचे कितने बॉक्स आएंगे, तीन ही आएंगे। परंतु हमें क्या चाहिए कि कम से कम चार बॉक्स होने चाहिए, कम से कम चार बॉक्स होने चाहिए। तो हमारी क्या कोशिश होनी चाहिए कि अब ऊपर कोई बॉक्स नहीं होगा डब्लू के, डब्लू ही सबसे ऊपर रहना चाहिए, क्योंकि अब अगर डब्लू के ऊपर कोई बॉक्स आने लगेगा तो एफ की रैंक घटने लगेगी, तो हम उसके नीचे चार बॉक्स अरेंज ही नहीं कर पाएंगे, बैठा ही नहीं पाएंगे। तो ऊपर को अब छेड़ने की जरूरत नहीं है, जो भी कहानी बनेगी हमें नीचे को बनानी है। ठीक है, तो एफ के नीचे अगर हमें कम से कम चार बॉक्स चाहिए तो ये हो गए वह चार बॉक्स। अब देखिए ऊपर चार हैं, पांच छह सात आठ, ये मिला के पूरी कुल आपकी व्यवस्थीकरण बनेगी, ये पूरी अरेंजमेंट आपकी बनेगी। आइए चेक करिए। अब हमें मालूम है कि एच को भी बैठाना है, एच को डब्ल्यू के नीचे, सारी चीजें खैर डब्ल्यू के नीचे बैठेगी, एच को डब्ल्यू के नीचे बैठाना है, ठीक है, क्यू के ऊपर रहना चाहिए, बी जो है वह क्यू के नीचे रहना चाहिए पर ठीक नीचे नहीं रहना चाहिए। ठीक, अब देखिए पहले तो आप ये देखिए कि ए की भी एक जानकारी दी हुई थी, ए के ऊपर कम से कम पांच बक्से होने चाहिए। ए देखिए यहाँ नहीं आ सकता क्योंकि फिर चार बक्से होंगे, ए देखिए यहाँ पे भी नहीं आ सकता क्योंकि फिर पांच बक्से होंगे, हमें क्या चाहिए पांच से अधिक। तो ए के पास जगह कौन सी है दोस्तों, एक तो यहाँ ए आ सकता है या यहाँ पे ए आ सकता है ना, डब्ल्यू एम के एफ डैश, मतलब ये वाले चार पड़े थे, इसके बाद एक दो तीन चार, यहाँ तो ए यहाँ आ सकता है, है ना, क्योंकि ए के पास यही दो जगह थी तभी वो कह पाएगा। अगर यहाँ पे ए है तो उसके ऊपर पांच से अधिक छह बक्से हैं, यहाँ पे ए आ गया तो उसके ऊपर सात बक्से हैं, दो कंडीशन ये हो सकती है। ठीक, अब देखते हैं दोनों में एच को हमें बैठाना है, क्यू के ऊपर वो रहना चाहिए। देखिए अगर एच यहाँ बैठेगा, क्यू यहाँ हो जाएगा और बी यहाँ हो जाएगा, बात बराबर है। एच क्यू के ऊपर हो गया और बी क्यू के नीचे हो गया और ठीक नीचे भी नहीं है, तो ये कंडीशन सही लग रही है। अगर यहाँ पे बैठाने की कोशिश करते दोस्तों तो एच यहाँ आता, क्यू यहाँ आता और बी के लिए फिर एक ही जगह बच जाती और बी को यहीं घुसना पड़ता। इसमें दिक्कत क्या है कि चलो ठीक है एच क्यू के ऊपर तो है, कोई दिक्कत नहीं है, परंतु क्यू के नीचे बी तो है, कोई दिक्कत नहीं है, पर तत्काल में नीचे आ रहा है, जबकि हमें क्या चाहिए कि बी जो है क्यू के ठीक नीचे नहीं होना चाहिए। तो ये वाली कंडीशन फिर से गलत हो गई दोस्तों। तो इसको मैं फिर से मिटा रहा हूँ, यानी कि ये वाली जो कंडीशन बनी ये पूरी सटीक बनी है, पूरे आठ बक्से कहीं ना कहीं ऐसे ही दिखेंगे, ठीक है। इनको आप चेक कर लिए, एफ और डब्ल्यू के बीच में दो बक्से हैं, ठीक है, के के जस्ट ऊपर एम है, के के जस्ट नीचे एफ है, बिल्कुल ठीक है। एच जो है डब्ल्यू के नीचे है, एच जो है क्यू के ऊपर है, ए के ऊपर कम से कम पांच बॉक्स से ज्यादा ही है, पांच से अधिक ही बॉक्स हैं, बिल्कुल है, छह बॉक्स दिख रहे हैं। बी जो है क्यू के नीचे है, बिल्कुल है। और आपको क्या देखना है, क्या बी जस्ट नीचे है? नहीं। तो पूरी कंडीशन जितनी हमें दी थी सब कथन को हमने सही यहाँ पे बताते हुए पूरा व्यवस्थित कर दिया। आइए देखते हैं दोस्तों इसके आधार पर क्या क्या प्रश्न हमसे पूछे गए हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो देखिए वहां पे अरेंजमेंट क्या थी, डब्ल्यू थी, ठीक है, उसके बाद एम रखा था हमने कहीं ना कहीं, उसके बाद क्या बना था, W M K F, W M K F, ठीक है, एच क्यू ए बी, यही वाली कंडीशन हमारी पूरी बनी थी, यही पूरे आठ बक्से आ रहे थे, चेक करिए, एच क्यू ए बी बराबर है। तो अब देखिए बॉक्स ए सबसे नीचे है क्या? नहीं, ये गलत कथन है। बॉक्स बी सबसे नीचे है। बॉक्स बी जो है बॉक्स एच के ऊपर है क्या? नहीं, बॉक्स बी सबसे नीचे है, कहाँ एच के ऊपर होगा? बॉक्स एम जो है बॉक्स डब्ल्यू के ठीक नीचे है क्या? देखिए ये एम जो है डब्ल्यू के ठीक नीचे है, हाँ बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर सी सही है, मैं मान के चल रहा हूँ आपकी भी यही कंडीशन बनी होगी। तो ऑप्शन डी को भी एक बार फिर भी चेक कर लीजिए, वो गलत होना चाहिए। बॉक्स एच के ऊपर सिर्फ तीन बक्से हैं, नहीं, एच के ऊपर देखिए एक दो तीन चार बक्से, तो ये भी कथन गलत था। बहुत बढ़िया, आइए बॉक्स एच के नीचे रखे बक्सों की संख्या डैश के ऊपर रखे बक्सों की संख्या के समान है। यहाँ पे एक बार मैं बना देता हूँ कि यही यहाँ आप मिला लें, डब्ल्यू एम, ठीक है, यहाँ पे आपका एफ था, ठीक है, यहाँ पे आपका के था, ठीक है, यहाँ पे आपका क्या आ रहा था, एच क्यू ए बी, ठीक है, यही आपकी कंडीशन बनी थी, H Q A B W M K F, W M K F H Q A B. अब देखिए यहाँ पे क्या बोलना चाह रहा है कि एच के नीचे रखे गए बॉक्सों की संख्या, देखिए एच के नीचे कितने हैं, एक दो तीन, ठीक है, तो ऐसा कौन सा बॉक्स है जिसके ऊपर भी तीन ही बक्से हों? एच के नीचे जितने बक्से हैं ऐसा हमें एक बॉक्स और ढूंढना है जिसके ऊपर उतने ही बक्से हों जितने एच के नीचे हैं। तो एच के नीचे कितने हैं, तीन बक्से हैं, तो कौन सा ऐसा बॉक्स होगा जिसके ऊपर भी तीन बक्से हों? तो एफ वो बॉक्स होगा जिसके ऊपर एक दो तीन बक्से हों, तो एफ के ऊपर भी तीन बक्से हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर बी एफ आपका बिल्कुल सही ऑप्शन है। ठीक है दोस्तों, तो ये बड़ी मजेदार और इजी चीजें होती हैं। पेपर में अगर ये वाले हमारे सेट बना लेते हैं हम तो दो दो क्वेश्चन उसके आधार पर पूछे जाते हैं जो कि बड़े आसानी से फिर आप टैकल कर सकते हैं। तो थोड़ा निरंतर अभ्यास करेंगे तो ये सारी चीजें व्यवस्थीकरण वाली आसानी से आप सभी से बनने लगेगी। आइए देखिए एक और क्वेश्चन है, निम्नलिखित जानकारी को ध्यान से पढ़ें और पूछे गए प्रश्नों का उत्तर दें। रोहन, रौनक, सुषमा, संदीप, रेशमा, साहिल, रूही, सृष्टि वृत्त के चारों ओर बैठे हैं और केंद्र की तरफ उन्मुख हैं, यानी कि ये आठ जन सर्कुलर अरेंजमेंट में सर्कुलर एक टेबल में बैठे हैं और केंद्र की तरफ मुख है इनका, यानी कि फेसिंग द सेंटर है। ये क्या कर रहे हैं? फेसिंग द सेंटर. ठीक है, पेन को मैं थोड़ा सा छोटा कर देता हूं क्योंकि अब काफी सारे लोग यहाँ पे बैठेंगे तो उनको बैठाना है, तो ये थोड़ा फैले नहीं, आपको देखने में अच्छे से दिखे। ठीक है, चलिए आइए देखते हैं। तो कुल मिला के आठ जन हैं। देखिए दोस्तों, जब भी इस तरीके के बंद व्यवस्थीकरण होते हैं, यानी कि जहां पे सर्कुलर या क्लोज्ड आप बोल सकते हैं अरेंजमेंट होती है, वहां पे कोई भी एक जानकारी को पकड़ के आप बैठाना लोगों को चालू कर सकते हैं। यह सबसे अच्छी बात इसमें होती है। तो पहली जानकारी यहाँ पे कुछ इस तरीके से दिख रही है, रोहन रेशमा के दाएं से दूसरे स्थान पर है। ठीक, तो पहले तो हम एक वृत्त बना ही लेते हैं जहां पे आठ बक्से हमें बैठाने पड़े। आठ बक्से बोल रहा हूँ, माफ करिएगा, आठ लोगों को हमें बैठाना पड़े। एक, दो, तीन, चार, छह, सात और ये हो गए आठ। ठीक, आइए देखिए अब क्या बोला गया है कि सारे कोई फेसिंग द सेंटर है, यानी कि सब कहाँ देख रहे हैं, सर्कल मतलब वृत्त के केंद्र की तरफ सबका मुख है, फेसिंग द सेंटर. ठीक, अब आप देखिए रोहन जो है रेशमा के दाएं से दूसरे स्थान पर है, यानी कि रोहन जो है रेशमा के दाएं से, दायां मतलब राइट साइड में। तो आप देखिए कहीं ना कहीं आप रेशमा को यहां बैठाएंगे तब आप बोल सकते हैं, देखिए ये रेशमा इधर देख रही है, रेशमा का दायां साइड किस तरफ होगा, इस तरफ, राइट साइड किस तरफ होगा, इस तरफ। इसके राइट साइड में दूसरे स्थान पर कौन बैठा है, रोहन। तो रेशमा का पहला स्थान क्या है राइट में, ये, दूसरा स्थान क्या हुआ, ये। तो यहाँ पे कौन आ गया, रोहन। बात बढ़िया बढ़िया। अब आगे क्या लिखा है, रोहन रेशमा के दाएं से दूसरे स्थान पर है जो सुषमा और साहिल का पड़ोसी है। रेशमा जो है यानी कि वो सुषमा और साहिल की पड़ोसी है। रेशमा जो है वह सुषमा और साहिल की पड़ोसी है, यानी कि अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखेंगे तो रेशमा के दो पड़ोसी होंगे, एक सुषमा होंगी, एक साहिल होगी। अब सुषमा कहाँ आएगी, साहिल कहाँ आएगी, हमें नहीं मालूम। तो अगर यहाँ सुषमा आती है मान लीजिए, तो यहाँ कौन आएगा, साहिल। और अगर यहाँ पे सुषमा आएंगी तो यहाँ कौन आएगा, साहिल। ये बात स्पष्ट है। ठीक, आगे क्या लिखा गया है, संदीप जो है रोहन का पड़ोसी नहीं है। ठीक, रोहन का देखिए एक पड़ोसी तो सुषमा या साहिल में से कोई एक होगा, दूसरा जो यहाँ पड़ोसी आएगा वो कौन नहीं है, संदीप नहीं है, वो संदीप नहीं है, यहाँ पे संदीप नहीं आ सकता। ठीक बात है।
आगे क्या लिखा है देख लेते हैं। साहिल जो है रूही का पड़ोसी है। अब साहिल की बात देखिए, बहुत ही मजेदार तरीके से अब आपको पता चलेगा। साहिल जो है रूही का पड़ोसी है। मान लीजिए साहिल यहाँ बैठा है, मान लीजिए साहिल यहाँ बैठा है। अगर साहिल यहाँ बैठेगा तो उसका एक पड़ोसी रोहन हो जाएगा, दूसरी पड़ोसी रेशमा हो जाएगी। तो यहाँ पे तो रूही का साथ उसे मिलेगा नहीं, रूही मिलेगी नहीं पड़ोसन के तौर पे। तो न चाहते हुए भी या चाहते हुए भी, ठीक, इसको ऐसे कह सकते हैं, यहाँ रेशमा तो थी ही थी, कि साहिल यहाँ बैठेगा तब जाके देखिए उसका एक पड़ोसी तो रोश रेशमा रहेगी, परंतु अब दूसरा पड़ोस खाली है तो यहाँ पे रूही आ सकती है। परंतु अगर साहिल यहाँ बैठता तो वो बेचारा दोनों के बीच में पैक हो जाता, रोहन और रेशमा के बीच में, तो उसको पड़ोसन रूही मिल ही नहीं पाती, इसीलिए साहिल को यहाँ बैठना पड़ेगा। अगर साहिल यहाँ बैठ रहा है तो सुषमा जो दूसरी पड़ोसन है रेशमा की, वो यहाँ आएगी। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, आइए चेक करिए। तो पांच जन को तो आपने आसानी से व्यवस्थित कर दिया है, यहाँ संदीप नहीं आ सकता, तो ये दो चेयरों में से कहीं ना कहीं एक जगह संदीप बैठा होगा, ठीक है। तो हम एक काम करते हैं, दो कंडीशन बनेगी क्योंकि दो जगह है संदीप के लिए, तो हम दो बना लेते हैं। तो एक और वृत्त इसी तरीके से बना लेता हूँ फटाफट। ये आ गई आपकी रेशमा, ठीक, ये हो गया आपकी सुषमा, ये हो गया आपका साहिल, ये हो गई आपकी रूही, ये हो गया आपका रोहन, ठीक, ये एक चेयर, ये दूसरी चेयर और ये तीसरी चेयर, ठीक। हाँ, तो अब संदीप यहाँ बैठ नहीं सकता रोहन के बाजू में, तो एक काम करते हैं, पहले हम बैठा लेते हैं संदीप को यहाँ, और ये वाली अरेंजमेंट में हम संदीप को बैठा लेते हैं यहाँ। जो दो चेयर थी तो दोनों कंडीशन में एक एक करके हम बैठा देते हैं, यहाँ बीच में एक लाइन मार देते हैं, ठीक है। संदीप के यहाँ नहीं बैठ सकता था तो यहाँ बैठ सकता था, यहाँ बैठ सकता था। पहली कंडीशन में हमने इसको यहाँ बैठा लिया, दूसरी कंडीशन में ये वाली जगह पे बैठा लिया। बात बराबर है। चलिए आइए देखते हैं आगे। अब कौन कौन बच गया है, रौनक और सृष्टि बच गए हैं बैठने के लिए ना। सृष्टि को देखिए अभी तक हमने नहीं बैठा है और रौनक को भी नहीं बैठा है, ठीक। आइए देखते हैं, सृष्टि जो है रूही और संदीप के बीच में नहीं है। सृष्टि जो है पहली कंडीशन में अगर बैठाएं तो सृष्टि जो है रूही और संदीप के बीच में नहीं है, तो सृष्टि यहां नहीं आएंगी, क्योंकि यहां अगर आ जाएंगी तो संदीप और रूही के बीच में बैठ जाएंगी, है ना। तो सृष्टि पर रूही और संदीप के बीच में नहीं बैठनी चाहिए, तो सृष्टि यहां बैठेगी और कहीं ना कहीं आपका रौनक यहां बैठेगा। बात बराबर है, ठीक। अब देख लीजिए ऊपर और भी कोई जानकारी दी गई थी। हाँ जी, रौनक जो है संदीप और सृष्टि के बीच में नहीं है, तो रौनक जो है संदीप और सृष्टि के बीच में नहीं है। हाँ ठीक है, संदीप इधर है, सृष्टि इधर है, तो रौनक उनके बीच में नहीं है, तो ये कंडीशन भी सही है। दूसरी कंडीशन में अगर बैठाने की कोशिश करें तो कैसे बैठेंगे, ध्यान से देखिए। सृष्टि जो है रूही और संदीप के बीच में नहीं, रूही जो है माफ करिएगा, सृष्टि जो है रूही और संदीप के बीच में नहीं है, तो संदीप रूही इधर है, आप सृष्टि कोई भी दोनों जगह बैठ सकती है, बीच में नहीं आएगी, ठीक है। रौनक जो है संदीप और सृष्टि के बीच नहीं है, यानी कि अब आप देखिए अगर यहाँ रौनक बैठ जाएगा तो यहाँ कौन आएगा, सृष्टि आएगी। तो अब क्या दिक्कत होगी कि रौनक संदीप और सृष्टि के बीच में आ जाएगा, तो ये दिक्कत होगी। तो हमें कहीं ना कहीं ये वाली जो सेकंड अरेंजमेंट है यहाँ पे अब सृष्टि को ऐसे बैठाना पड़ेगा और यहाँ पे किसको बैठाना पड़ेगा, रौनक को। तो अब रौनक ये नहीं कह सकता कि देखो मैं संदीप और सृष्टि के बीच में हूँ, क्योंकि अब वो है ही नहीं। तो हमने बिल्कुल सही रखा। सृष्टि भी देखिए अब रूही और संदीप के बीच में नहीं है, तो बिल्कुल सही हो गया, सृष्टि भी जो है रूही और संदीप के बीच में नहीं। तो दोनों कंडीशन हमें सही लग रही है, दोनों कंडीशन बिल्कुल सही है। तो आप भी चेक करिएगा, अगर आपकी एक कंडीशन बन रही है तो यहाँ पे दो अलग अलग कंडीशन बनेगी दोस्तों, ठीक है। नीचे के पांच तो आपको सेम सटीक दिखेंगे, बस ऊपर के तीन आपस में थोड़े से बदल जा रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है। हम देख लेते हैं अब क्वेश्चन किस तरीके से पूछे गए हैं, फिर हम उसको चेक कर लेंगे। सृष्टि के संदर्भ में रेशमा की स्थिति क्या है, यानी कि रेशमा की स्थिति माने कि रेशमा का स्थान क्या है। तो सृष्टि के संदर्भ में रेशमा का स्थान देखिए, तो पहली कंडीशन में अगर देखेंगे तो सृष्टि यहाँ पे है, है ना, सृष्टि यहाँ पे है। तो इसके हिसाब से देखें तो रेशमा कहाँ बैठी है, ये दायां तरफ हो गया सृष्टि का, तो ये क्या हो गया बायां तरफ, तो बाएं से तीसरे में बैठी है, बाएं से तीसरे में है क्या ऑप्शन चेक करिए, बाएं से दूसरा नहीं, दूसरा नहीं, तत्काल बाएं नहीं और चौथा नहीं, ये चारों नहीं, यानी कि ये जो पहली कंडीशन के हिसाब से हम देख रहे हैं वो गलत हो रहा है। तो दूसरी कंडीशन के हिसाब से देखते हैं, ये हो गई सृष्टि इधर देख रही है, ठीक। तो अब सृष्टि के दाएं से भी एक दो तीन चार पे रेशमा है, बाएं से भी एक दो तीन चार पे रेशमा है। तो अब कहीं ना कहीं आप देखेंगे तो आपको दिख जाएंगी कि दाईं ओर से चौथा, दाईं ओर से चौथा, ठीक है। तो अब आपको समझना पड़ेगा कि ये जो कंडीशन वन थी ये सूटेबल नहीं है। क्वेश्चन में जो ढांचा बना जा रहा है वो दूसरे कंडीशन के हिसाब से बना जा रहा है, क्योंकि देखिए ऑप्शन तीन स्थान वाला था ही नहीं, एक दो तीन स्थान वाला यहाँ पे देखिए कोई भी ऑप्शन नहीं था, दो स्थान तत्काल वाला और चौथे स्थान वाला था, तो तीन स्थान मिलने चाहिए थे हमें पहली कंडीशन के हिसाब से, वो नहीं मिले, तो ये कंडीशन अमान्य हो गई हमारे लिए। ये क्या हो गई, कंडीशन अमान्य हो गई, माफ करिएगा। परंतु जो दूसरी कंडीशन थी, ये वाला जो हमारा अरेंजमेंट बना था, ये सही है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो सृष्टि के तरफ से दाईं तरफ से भी रेशमा चौथे पे है और बाईं तरफ से भी बोल सकते हैं चौथे पे, और इससे मिलता जुलता एक ऑप्शन था दाईं ओर चौथा। तो ये बिल्कुल हमारे लिए सटीक और सही जानकारी बनी। तो हम किसको मान्यता देंगे, ये वाली जो सेकंड अरेंजमेंट हमारी बनी है ये हमारे लिए क्लियर पिक्चर है। आइए चेक करते हैं और भी कुछ क्वेश्चन पूछे गए हैं इस पे। बिल्कुल, निम्नलिखित में से कौन पड़ोसी नहीं है, तो एक बार यही कंडीशन बना लेते हैं।
यहाँ पे रेशमा थी, यहाँ पे रोहन था, यहाँ पे सुषमा थी, ठीक, यहाँ पे साहिल था, यहाँ पे रूही थी, ठीक है ना, यहाँ सृष्टि थी, और यहाँ पे कौन आ रहा था, संदीप और रौनक, संदीप और रौनक। अब देखिए कौन कौन पड़ोसी नहीं है। साहिल और रूही तो पड़ोसी हैं, तो नहीं के लिए तो इनका सवाल ही नहीं उठता। रौनक और रोहन ये भी देखिए पड़ोसी हैं, सृष्टि और रौनक ये भी पड़ोसी हैं, संदीप और साहिल, देखिए संदीप यहाँ है, साहिल यहाँ है, तो ये पड़ोसी नहीं है। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही ऑप्शन है दोस्तों आप लोग के लिए यहाँ पर, ठीक है। तो ये कुछ अरेंजमेंट के प्रश्न होंगे दोस्तों जो हमें बनाने आने चाहिए, ठीक है, तभी जाके पेपर में आप काम अच्छे से कर पाएंगे। इसके बाद वही सारे प्रश्न हैं जो पिछले वाले सेशन में हमने किए थे, तो वो भी आप एक बार ज़रूर जाके सेशन को देखें, ठीक है। बहुत ज़्यादा बड़ा वीडियो रखने की मैं कोशिश नहीं करता हूँ कि आप लोग के लिए भी आसान हो, पंद्रह बीस मिनट में आप वीडियो देखें, कॉन्सेप्ट देखें, क्वेश्चन को सॉल्व करें और एक रिफ्रेशमेंट के तौर पे ही रहा, ठीक है। आप चाहेंगे तो आप कमेंट में लिख सकते हैं, अगर आप थोड़े और बड़े सेशन जानना चाह रहे हैं कि सर एक घंटे तक के भी सेशन के लिए अगर आप कंफर्टेबल हैं तो आप बिल्कुल कमेंट में इसे लिखेंगे तो हमारे लिए भी बेहतर होगा, मैं भी आंकलन कर पाऊंगा कि आप अगर वो पसंद करते हैं तो वैसे सेशंस भी आपके लिए फिर आगे लेकर के आएंगे दोस्तों, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं, शुक्रिया आप सभी को।